हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों जीएस टेस्ट सीरीज पार्ट 4 के बारे में। और इस टेस्ट सीरीज में हम आज जीएस के 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे जो कि Uksssc के द्वारा अभी हाल ही में हुई अपनी वैयक्तिक सहायक की एग्जाम परीक्षा में पूछा गया था। और दोस्तों सेम यही पैटर्न आपका VDO VPDO, कनिष्ठ सहायक और अन्य जो Uksssc के एग्जाम्स होंगे उसमें भी फॉलो होने वाला है। और जीएस काफ़ी अच्छे लेवल की एग्जाम में आप पूछी जा रही है, इसलिए आपको जीएस पर भी अच्छी मेहनत करते हुए चलना पड़ेगा। देखिए उत्तराखंड और हिंदी तो आप लोग कर ही रहे होंगे, लेकिन इसके साथ साथ में आपको जीएस और रीजनिंग पर भी ध्यान देते हुए चलना पड़ेगा, तभी आप अपनी सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सकते हैं। तो 10 प्रश्नों के बारे में बात करेंगे और इन 10 प्रश्नों से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रहेंगे जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो भी मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट्स में जरूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी और अपने दोस्तों के साथ में भी इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और अपने पढ़ाई के स्टैंडर्ड को थोड़ा सा हाई करें जीएस में, क्योंकि जीएस काफ़ी अच्छे लेवल के अभी हाल ही के एग्जाम्स में पूछी जा रही है, ठीक है। और दोस्तों इसी के साथ साथ प्ले स्टोर पर हमारी एक नई Application लॉन्च हुई है, Uttarakhand GK very easy trick. आप सर्च करिएगा प्ले स्टोर से इस Application को डाउनलोड कर लीजिएगा। इस Application में आपको उत्तराखंड और हिंदी के कोर्सेज और साथ में टेस्ट सीरीजेस भी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा कि हिमानी मिट्टी ग्लेशियर क्ले का घना निक्षेप करेवा डॉट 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 में पाया जाता है। अब देखिए दोस्तों, आपने बहुत बार पढ़ा होगा करेवा मिट्टी के बारे में, तो प्रश्न उसी प्रकार से संबंधित है, लेकिन यहाँ पे प्रश्न पूछने की लैंग्वेज को चेंज कर दिया। प्रश्न पूछ दिया गया कि हिमानी मिट्टी या ग्लेशियर क्ले का घना निक्षेप करेवा कहाँ पाया जाता है? तो कहाँ पाया जाता है दोस्तों? ये जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। अब करेवा मिट्टी के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। करेवा मिट्टी क्यों प्रसिद्ध है दोस्तों? केसर की खेती के लिए करेवा मिट्टी प्रसिद्ध है। किसकी? केसर की खेती के लिए, ठीक है। और मेनली केसर की खेती कहाँ की जाती है? जम्मू कश्मीर का जो पंपोर क्षेत्र है दोस्तों, ठीक है, यानी कि जो जम्मू कश्मीर में पीर पंचाल श्रेणी है, पीर पंचाल श्रेणी की ढाल में एक पंपोर नामक क्षेत्र पड़ता है। तो इसी पंपोर नामक क्षेत्र में केसर की सर्वाधिक खेती की जाती है और इसी पंपोर क्षेत्र में हमारी करेवा मिट्टी हमें मिलती है, ठीक है। और जो एक करेवा मिट्टी होती है इसे हिमानी मिट्टी का भी एक प्रकार माना जाता है। कभी-कभी आप इसमें ग्लेशियर क्ले के नाम से भी इसे जानते हैं, ठीक है। तो करेवा मिट्टी का प्रयोग केसर की खेती के लिए किया जाता है और केसर की खेती सर्वाधिक कहाँ की जाती है? जम्मू कश्मीर के पंपोर क्षेत्र में की जाती है, जो कि पीर पंजाल श्रेणी के अंतर्गत आता है। इसी कारण दोस्तों जम्मू कश्मीर के पंपोर क्षेत्र को केसर का कटोरा भी कहा जाता है। और अब आंसर तो हो गया जम्मू कश्मीर। बाकी करेवा मिट्टी के बारे में हमने बता दिया, केसर की खेती के लिए होती है। अब देखिए थोड़ा बहुत बात करते हैं कि हिमानी मिट्टी या ग्लेशियर क्ले होता क्या है। मेनली दोस्तों जो बर्फ द्वारा बनी मृदा होती है हमारी, उसे हम हिमानी मृदा कहते हैं, ठीक है। कभी कभी आप हिमानी मृदा या पर्वतीय मृदा को एक ही लेकर भी चल सकते हैं, क्योंकि जो पर्वतीय मृदा होती है वो भी जम्मू कश्मीर के क्षेत्रों में पाई जाती है और वो भी करेवा उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण मानी जाती है। और हिमानी मिट्टी या ग्लेशियर क्ले का निक्षेप सर्वाधिक जम्मू एंड कश्मीर में पाया जाता है। और केसर की खेती आपको पता ही होगा कि जून जुलाई अगस्त सितंबर के आसपास में की जाती है और अक्टूबर के आसपास में इसकी जो फसल है उसे काटा जाता है। चलिए आंसर हो जाएगा कश्मीर। याद रखना दोस्तों आपको ये, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। अगला हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में किसे जाना जाता है। अब देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों ने इकोनॉमिक्स पढ़ी है तो इकोनॉमिक्स में पंचवर्षीय योजनाएं आप सभी लोगों ने पढ़ी होंगी कि पंचवर्षीय योजनाएं कितनी पंचवर्षीय योजनाएं हुई हमारे भारत में, बारह पंचवर्षीय योजनाएं हुई, ठीक है। और उसी से यह प्रश्न है कि भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में किसे जाना जाता है, तो प्रशांत चंद्र महालनोबिस, पी सी महालनोबिस, आपने इनका नाम भी पढ़ा होगा दूसरी पंचवर्षीय योजना के संबंध में। इसी पी सी महालनोबिस को आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग या भारतीय योजना के वास्तुकार के रूप में भी जाना जाता है। अब यहीं से एक प्रश्न आता है कि ये पीसी महालनोबिस कौन थे? यह एक प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक और सांख्यिकीविद भी थे। अभी दोस्तों आप लोगों ने अगर पंचवर्षीय योजनाएं पढ़ी होंगी, थोड़ा बहुत पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में हम बात करते हैं, क्या तो पंचवर्षीय योजनाएं कहाँ से ली गई है? रूस से ली गई है, ठीक है। पंचवर्षीय योजनाएं किस सूची के अंतर्गत आती है? तो समवर्ती सूची का विषय है क्या पंचवर्षीय योजनाएं। अभी तक भारत में कुल कितनी पंचवर्षीय योजनाएं हुई हैं? तो बारह पंचवर्षीय योजनाएं हुई हैं। लेकिन जैसे ही योजना आयोग का खत्म, योजना आयोग हमारा खत्म हुआ, नीति आयोग की स्थापना हुई, उसके बाद में पंचवर्षीय योजनाएं भी आगे नहीं चल पाई। यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के दो हजार सत्रह तक कुल कितनी पंचवर्षीय योजनाएं हुई थी? तो टोटल बारह पंचवर्षीय योजनाएं चली थी। अब यहीं से प्रश्न आता है कि पंचवर्षीय योजनाओं में कितने अवकाश काल हुए थे? तो पंचवर्षीय योजनाओं में हमारे मेनली दो अवकाश काल हुए थे, ठीक है। टोटल दो अवकाश काल हुए थे, जिसमें से फर्स्ट अवकाश काल उन्नीस सौ छियासठ से उनसत्तर तक था और दूसरा इसमें उन्नीस सौ अड़हत्तर से अस्सी तक एक अनवरत योजना या रूलिंग प्लान चलाया गया था और दूसरा अवकाश काल इसमें उन्नीस सौ नब्बे से लेकर उन्नीस सौ बयानवे तक चला था। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का जनक किसे कहा जाता है? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का जनक कहा जाता है। वहीं विश्व में पंचवर्षीय योजनाओं का जनक किसे कहा जाता है? तो स्टेलिन को विश्व में पंचवर्षीय योजनाओं का जनक कहा जाता है। और यहीं से प्रश्न पूछा जाएगा कि विश्व में पंचवर्षीय योजनाओं को शुरू करने वाला प्रथम देश कौन सा था? तो वो था दोस्तों कौन? रूस। रूस के द्वारा सबसे पहले उन्नीस सौ सत्ताईस में पंचवर्षीय योजनाओं को शुरू किया गया था। अब आप लोगों का एक काम है कि जितनी भी हमारी बारह की बारह पंचवर्षीय योजनाएं हैं ये आपको बहुत अच्छी तरीके से करनी है, क्योंकि यहां से जिस प्रकार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है, जिस प्रकार कांग्रेस के अधिवेशन हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है, जिस प्रकार गांधी जी के बारे में या जो भी हमारे सम्मेलन हुए, युद्ध हुए, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उसी प्रकार से पंचवर्षीय योजनाएं भी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है। अब देखिए पहली पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ छप्पन तक हमारी प्रथम पंचवर्षीय योजना चली थी। और ये कौन से मॉडल पर आधारित थी? तो ये हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। देखिए दोस्तों, पंचवर्षीय योजना जरूर हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। यहाँ पर आपको ऑप्शन में हेराल्ड डोमर भी दिया गया है, लेकिन ये आंसर नहीं है, क्योंकि भारतीय योजना के वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग किसे कहा जाता है, ये पी सी महालनोबिस यानी कि प्रशांत चंद्र महालनोबिस जी को कहा जाता है। अब पहली पंचवर्षीय योजना इक्यावन से लेकर छब्बीस छप्पन तक चली थी। मेनली इस पंचवर्षीय योजना में क्या प्राथमिकता दी गई थी, तो कृषि क्षेत्रों के विकास के बारे में पहली पंचवर्षीय योजना में बताया गया था, ठीक है। इसी के तहत तीन बहुउद्देशीय परियोजनाएं शुरू की गई थी, भाखड़ा नांगल, दामोदर बांध और हीराकुंड बांध, ठीक है। इसी के तहत दोस्तों पंच, प्रथम पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ही हमारा भाषा के आधार पर प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था, ठीक है। उसके बाद में हमारी दूसरी पंचवर्षीय योजना आती है और ये एक महत्वपूर्ण है, इसी से हमारा संबंध है किसका, पीसी महालनोबिस जी का। दूसरी पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली, उन्नीस सौ छप्पन से लेकर के उन्नीस सौ इकसठ तक दूसरी पंचवर्षीय योजना चली, ठीक है। और पंचवर्षीय योजनाओं के आर्किटेक्ट के रूप में भी किसे जाना जाता है, प्रशांत चंद्र महालनोबिस जी को जाना जाता है। आज छप्पन से लेकर इकसठ तक चली। मेनली जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी इसमें क्या प्राथमिकता दी गई, इसमें उद्योगों के विकास को प्राथमिकता दी गई और तीन बड़े लौह इस्पात योजनाएं भारत में स्थापित की गई। और ये तीनों लौह इस्पात योजनाएं एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है कि सबसे पहले उद्योगों का विकास किस पंचवर्षीय योजनाओं में किया गया, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में किया गया था। और तीन लौह इस्पात योजनाएं शुरू की गई, राउरकेला लौह इस्पात, भिलाई लौह इस्पात और दुर्गापुरा लौह इस्पात, ठीक है। अब देखिए राउरकेला लौह इस्पात, भिलाई लौह इस्पात और दुर्गापुरा लौह इस्पात यह किस देश की सहायता से बनाए गए हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो राउरकेला लौह इस्पात है इसे जर्मनी की सहायता से बनाया गया है, जो भिलाई लौह इस्पात है इसे रूस की सहायता से बनाया गया है और जो हमारा दुर्गापुरा लौह इस्पात है इसे ब्रिटेन की सहायता से बनाया गया है। और पीसी महालनोबिस ये दूसरी पंचवर्षीय योजना कौन से मॉडल पर आधारित है, तो पीसी महालनोबिस मॉडल पर ही आधारित है, ठीक है। इसी दूसरी पंचवर्षीय योजना में दोस्तों उन्नीस सौ छप्पन में औद्योगिक नीति भी लाई गई थी। कौन सी नीति लाई गई थी, औद्योगिक नीति लाई गई थी। यानी कि औद्योगिक नीति का संकल्प कब लाया गया था, यह भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है, तो ये उन्नीस सौ छप्पन में लाया गया था। और इसी एग्जाम में same Harrod Domar sorry same PC Mahalanobis model से ही एक प्रश्न आगे भी पूछा गया, ठीक है। भारत में कुल कितनी औद्योगिक नीतियां चलाई गई थी, पांच चलाई गई। सबसे पहली कब आई थी, उन्नीस सौ अड़तालीस में, दूसरी आई थी उन्नीस सौ छप्पन में जिसे औद्योगिक नीति संकल्प के नाम से भी जाना जाता है, तीसरी आई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में, चौथी आई थी उन्नीस सौ अस्सी में और पांचवी आई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों पीसी महालनोबिस, मैंने आपको बताया इनका संबंध किससे है, भारतीय वैज्ञानिक थे और सांख्यिकीविद थे, ठीक है। और पीसी महालनोबिस के जन्म दिवस के अवसर पर ही उनतीस जून को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। और भारतीय योजना के वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग या पंचवर्षीय योजना के आर्किटेक्टर के रूप में भी पीसी महालनोबिस जी को जाना जाता है। ये सारे फैक्ट्स आपको इन दोनों पंचवर्षीय योजनाओं से याद रखने हैं। अब आप लोगों का काम है तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं सारी पंचवर्षीय योजनाएं आपको याद रखनी है। और जो इसके बीच में अवकाश काल चले थे, दो अवकाश काल मिलने वाले चले थे और साथ में बीच में एक रूलिंग प्लान चलाया गया था दो साल के लिए, वो भी आपको अच्छी तरीके से याद रखना है, वरना मैं कभी आगे आने वाली वीडियोज में इसे कवर अप कर दूंगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
आगे बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब पारित किया गया, यानी कि देसी प्रेस अधिनियम कब पारित किया गया। तो अठारह सौ अठहत्तर में दोस्तों वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को पारित किया गया, ठीक है। इसे देसी भाषा समाचार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। अब ये वर्नाक्यूलर जो प्रेस एक्ट था दोस्तों, इसके तहत जो हमारे भारतीय समाचार पत्र थे उन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था और अंग्रेजों के द्वारा जो भी भारतीय समाचार पत्र विनियमित हो रहे थे उस पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए यह हमारा देसी प्रेस अधिनियम या वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था। कब? अठारह सौ अठहत्तर में। और एग्जैक्टली अगर आपसे डेट पूछेगा तो चौदह मार्च अठारह सौ अठहत्तर को देसी प्रेस अधिनियम, चौदह मार्च, ठीक है, चौदह मार्च अठारह सौ अठहत्तर को देसी प्रेस अधिनियम यानी कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट या देसी भाषा समाचार अधिनियम पारित किया गया था। अब यहां से एक प्रश्न आता है बहुत इंपॉर्टेंट कि जब हमारा देसी प्रेस अधिनियम या वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू किया गया था उस टाइम पे वाइसराय कौन थे? तो उस टाइम पे वाइसराय थे कौन? Lord Lytton, Lord Lytton. और भारतीय समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगाना इसका मेन उद्देश्य था, या भारतीय समाचार पत्रों को विनियमित करना या उस पर नियंत्रण स्थापित करने के उद्देश्य से लॉर्ड लिटन, ये आपको जरूर याद रखना है, लॉर्ड लिटन के द्वारा अठारह सौ अठहत्तर में देसी प्रेस अधिनियम या वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को पारित किया गया था। अब यहीं से एक और प्रश्न आता है दोस्तों कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त किसने किया? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त किया था लॉर्ड रिपन ने, जो कि लॉर्ड लिटन के बाद ही वाइसराय बने थे। और लॉर्ड रिपन के द्वारा सन अठारह सौ बयासी में, याद रखना है दोस्तों, अठारह सौ बयासी में ही वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया गया था। और लॉर्ड रिपन जो थे इन्हें सर्वाधिक लोकप्रिय वाइसराय या गवर्नर जनरल के रूप में भी जाना जाता है। इन्हें भारत के उद्धारक की भी संज्ञा दी जाती है। स्थानीय स्वशासन का जनक भी लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। इनके समय में ही सबसे पहले नियमित जनगणना की शुरुआत हुई थी अठारह सौ इक्यासी में। प्रथम कारखाना अधिनियम भी लॉर्ड रिपन के समय पे आया था और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट भी इन्होंने समाप्त किया था। सबसे उदार गवर्नर जनरल के रूप में इन्हें जाना जाता है। हंटर कमीशन का गठन प्राथमिक शिक्षा के लिए अठारह सौ बयासी में भी लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में ही किया गया था, लेकिन पारित हुआ था अठारह सौ अठहत्तर में। और अंत कब हुआ इस वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का या देसी प्रेस, देसी प्रेस अधिनियम का, ये हुआ था अठारह सौ बयासी में। किसने किया? लॉर्ड रिपन ने। इतनी सारी बातें आपको इनसे याद रखनी है जो कि आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है आने वाले एग्जाम में। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। देखिए चौथा क्वेश्चन, वही क्वेश्चन है, दूसरी पंचवर्षीय योजना है। जब आप लोग किताब में पढ़ते हैं ना, वहां पर एक ही जो दूसरा पंचवर्षीय योजना उसी के तहत ये दोनों पॉइंट दिए रहते हैं, ठीक है। <clears throat> क्या क्वेश्चन कि भारतीय संसद द्वारा औद्योगिक नीति का संकल्प कब अपनाया गया था? तो भारतीय संसद द्वारा औद्योगिक नीति का संकल्प सन उन्नीस सौ छप्पन में अपनाया गया था। और उन्नीस सौ छप्पन में जब हमारा दूसरी पंचवर्षीय योजना चल रही थी, पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित जो योजना थी, उसी के तहत औद्योगिक नीति का संकल्प अपनाया गया कब? उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में। और भारत में कितनी औद्योगिक नीतियां चलाई गई? पांच औद्योगिक नीतियां चलाई गई। सबसे पहली औद्योगिक नीति कब चलाई गई दोस्तों, आपको याद रखना है उन्नीस सौ अड़तालीस में। दूसरी चलाई गई थी उन्नीस सौ छप्पन में, तीसरी चलाई गई थी उन्नीस सौ सत्तर में, चौथी उन्नीस सौ अस्सी में और पांचवी उन्नीस सौ इक्यानवे में चलाई गई थी, ठीक है। और जो ये औद्योगिक नीति संकल्प था जो कि उन्नीस सौ छप्पन में ये औद्योगिक नीति जो चलाई गई थी, इसे संसद के द्वारा अंगीकृत संकल्प के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। और अगर आपसे प्रश्न नॉर्मली दोस्तों ये पूछा जाता है कि पहली औद्योगिक नीति संकल्प की घोषणा कब हुई थी, तो पहली में हमेशा उन्नीस सौ अड़तालीस याद रखना है, पहली में हमेशा उन्नीस सौ अड़तालीस याद रखना है। इसमें उन्नीस सौ अड़तालीस ऑप्शन में भी नहीं है, इसी कारण औद्योगिक नीति संकल्प का अपनाया गया था उन्नीस सौ छप्पन में अपनाया गया था दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान। और एग्जैक्ट डेट पूछेगा तो तीस अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन। अब दोस्तों जो ये औद्योगिक नीति संकल्प था, इसमें मेनली तीन श्रेणी के उद्योगों की बात की गई थी, यानी कि उद्योगों को मुख्यतः आप ये कह सकते हैं कि तीन श्रेणियों में विभक्त किया गया था। और जो ये औद्योगिक नीति संकल्प था, इसके तहत मेनली देश के औद्योगिकरण को कैसे बढ़ाया जाए, कैसे भारी उद्योगों की संख्या को बढ़ाया जाए। मैंने आपको बताया ना कि दूसरी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य ही उद्योगों का विकास करना था, जिसके तहत तीन लौह इस्पात इंडस्ट्रियां भी स्थापित की गई थी। तो मशीनी उद्योग का विकास कैसे किया जाए, सार्वजनिक क्षेत्र का विकास कैसे किया जाए, आर्थिक वृद्धि को कैसे बढ़ाया जाए, ये इसके प्रमुख उद्देश्य थे औद्योगिक नीति संकल्प के। और ये सारे फैक्ट आपको याद रहने चाहिए। आगे बात करते हैं, अगला हमारा पांचवा क्वेश्चन है, और ये भी दोस्तों हमारा वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन है और काफी अच्छा क्वेश्चन है। और अगर आप लोग को Uksssc के प्रेजेंट टाइम पे तैयारी करनी है तो वर्ल्ड हिस्ट्री, वर्ल्ड ज्योग्राफी, ये दो पोर्शन ऐसे हैं जिस पर आपको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान देना है। और इकोनॉमिक्स पर भी खासकर, क्योंकि इकोनॉमिक्स, वर्ल्ड हिस्ट्री और वर्ल्ड ज्योग्राफी, यहाँ से भी Uksssc बहुत प्रश्न पूछ रहा है और डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन पूछ रहा है। एक बार आपको देख के जरूर जाना है। देखिए ये काफी अच्छा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी ने हजार का अभियान यानी कि एक्सपीडिशन ऑफ थाउजेंड का एक मिनट नेतृत्व किया था, ठीक है, का नेतृत्व किया था। तो किस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी ने हजार का अभियान या एक्सपीडिशन ऑफ थाउजेंड का नेतृत्व किया था? ये क्या था दोस्तों? जुजुपे गैरीबाल्डी ने। तो गैरीबाल्डी का नाम आपने बहुत बार पढ़ा होगा दोस्तों, किसमें? इटली के एकीकरण में। इटली के एकीकरण में मेनली दो लोगों का नाम हम पढ़ते हैं, एक है मेजिनी और दूसरे हैं गैरीबाल्डी। और गैरीबाल्डी के द्वारा ही दोस्तों क्या हजार का अभियान यानी कि एक्सपीडिशन ऑफ थाउजेंड का नेतृत्व किया गया था, ठीक है। अब हजार का अभियान जॉर्ज गैरीबाल्डी ने शुरू किया। गैरीबाल्डी अठारह सौ सात में इनका जन्म हुआ, अठारह सौ बयासी में इनकी मृत्यु हो गई थी। और गैरीबाल्डी ने इटली के इतिहास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और गैरीबाल्डी को इटली के एक प्रसिद्ध राजनीतिक और सैनिक नेता के रूप में भी जाना जाता है, जिन्होंने हजार का अभियान का नेतृत्व किया था। अब इटली के एकीकरण में दो लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका थी, मेजिनी और गैरीबाल्डी, जिसमें से दोस्तों गैरीबाल्डी के बारे में आपको हजार का अभियान याद रखना है और भी काफी सारे फैक्ट्स हैं जो कि हम कभी बाद में बात करेंगे। दूसरा, मेजिनी के बारे में आपको एक फैक्ट जरूर याद रखना है जो कि प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है कि यंग इटली संस्था की स्थापना किसने की। आपको याद आ रहा होगा दोस्तों नाइन टेंथ की एनसीईआरटी आपको याद आ रही है, यंग इटली की संस्था की स्थापना। तो यंग इटली संस्था की स्थापना अठारह सौ इकतीस में दोस्तों किसके द्वारा? मेजिनी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? मेजिनी के द्वारा। और इसका संबंध किसके था? इटली के इतिहास या इटली के एकीकरण से ही इनका संबंध था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, आपको मतलब अच्छी अच्छी किताबों में भी ढूंढ के क्वेश्चन नहीं मिलेगा। आगे छठा क्वेश्चन, ये तो काफी बेसिक सा क्वेश्चन है कि सीमांत गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को सीमांत गांधी के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अब इन्हें सीमांत गांधी के नाम से तो जाना ही जाता है, इसी के साथ साथ दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान को सरहदी गांधी, सरहदी गांधी के नाम से भी जाना जाता है। बच्चा खां, बच्चा खां नाम से भी इन्हें जाना जाता है और बादशाह खान नाम से भी इन्हें जाना जाता है। किस नाम से? बादशाह खां। तो सीमांत गांधी, सरहती गांधी, बच्चा खां और बादशाह खां, तीनों नामों से किसे जाना जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खां को जाना जाता है। इसे एक महत्वपूर्ण स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के रूप में जाना जाता है और सीमा प्रांत एवं बलूचिस्तान के एक महान राजनेता के रूप में भी जाना जाता है। गांधी जी के संपर्क में थे, इसी कारण इन्हें गांधी या सीमांत गांधी के रूप में जाना जाता है। इनकी सोच भी गांधी जी से कहीं ना कहीं तक बहुत मैच करती थी। लेकिन दोस्तों सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खां से एक जो सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि लाल कुर्ती आंदोलन, लाल कुर्ती आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? तो लाल कुर्ती आंदोलन दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा ही चलाया गया था। कब चलाया गया था? उन्नीस सौ उनतीस में। और यह लाल कुर्ती आंदोलन को ही दोस्तों सुर्ख फोस, याद रखना दोस्तों, सुर्ख पोस आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। और यह सुर्ख फोस आंदोलन किस संगठन के द्वारा, या लाल कुर्ती आंदोलन किस संगठन के द्वारा चलाया गया था? तो खुदाई खिदमतगार नाम का एक संगठन था जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में किसने की थी? खान अब्दुल गफ्फार खान ने की थी। इसी संगठन के द्वारा बाद में लाल कुर्ती आंदोलन या सुर्ख फोस आंदोलन चलाया गया था। यह फैक्ट आपको जरूर याद रखना है दोस्तों, ठीक है। क्या खुदाई खिदमतगार नाम का संगठन किसने बनाया था? सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान ने बनाया था उन्नीस सौ उनतीस में। लेकिन दोस्तों बहुत सारी जगह पे अगर आप विकीपीडिया भी खोलेंगे हिंदी वाला तो वहां पर आपको उन्नीस सौ तीस भी मिलेगा। तो ये थोड़ा सा उन्नीस सौ उनतीस और तीस दोनों आप याद करते हुए चलिएगा, जो भी ऑप्शन में आए आप वहां पे कर दीजिएगा, ठीक है। और इसी खुदाई खिदमतगार नाम के संगठन के द्वारा बाद में लाल कुर्ती आंदोलन चलाया गया और लाल कुर्ती आंदोलन के चलाने वाले नेता के रूप में भी सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता है। और उन्नीस सौ सत्तासी में इन्हें किससे दोस्तों? भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, सातवां क्वेश्चन दोस्तों कि भारत का विभाजन निम्न में से किस सिद्धांत का परिणाम था? और ये तो दोस्तों ऐसा क्वेश्चन था कि अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा है तो आप आसानी से कर सकते थे। Two nation theory, partition of India was the outcome of which of the following theories. तो द्विराष्ट्र सिद्धांत के तहत भारत का विभाजन किया गया था। अब देखिए दोस्तों भारत का विभाजन द्विराष्ट्र सिद्धांत के तहत किया गया था। मैक्सिमम किताबों में दिया गया, एनसीईआरटी में स्पष्ट अक्षरों में लिखा जाता है कि भारत का विभाजन द्विराष्ट्र सिद्धांत के अकॉर्डिंग किया गया, जिसके तहत चौदह अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को पाकिस्तान को एक नए देश के रूप में मतलब निकाला गया और भारत को पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, सॉरी उन्नीस सौ सैंतालीस होगा, ठीक है, चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान को स्वतंत्रता मिली थी और पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को स्वतंत्रता मिली थी। और द्विराष्ट्रीय सिद्धांत के अकॉर्डिंग ही भारत का विभाजन हुआ था, यानी कि भारत से पाकिस्तान जो अलग हुआ था वह द्विराष्ट्रीय सिद्धांत के अकॉर्डिंग ही अलग हुआ था, ठीक है। अब देखिए दोस्तों द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का ना अपना इतिहास अलग है। अगर हम द्विराष्ट्रीय सिद्धांत की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों मुसलमानों को हिंदुओं से अलग करने वाले, अलग करने हेतु सबसे पहले द्विराष्ट्रीय सिद्धांत चलाया गया था। इसे दो कौमी नजरिया भी कहा जाता है। क्या? दो कौमी नजरिया भी इसे कहा जाता है, ठीक है। और भारतीय उपमहाद्वीप में ही इस द्विराष्ट्रीय सिद्धांत की शुरुआत सबसे पहले हुई थी। सबसे पहले द्विराष्ट्र सिद्धांत को किसने पेश किया था? तो सैयद अहमद खान ने अठारह सौ सड़सठ में द्विराष्ट्र सिद्धांत को सबसे पहले पेश किया था। उसके बाद में दोस्तों मोहम्मद अली जिन्ना ने उन्नीस सौ चालीस में द्विराष्ट्र सिद्धांत के तहत अपने एक अलग देश की मांग की, जो कि मतलब पाकिस्तान देश की मांग की। उसी के तहत बाद में जाके दोस्तों पंद्रह चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान को एक अलग देश के रूप में निकाल दिया गया। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने द्विराष्ट्र सिद्धांत के तहत पाकिस्तान की मांग मांग सर्वप्रथम कब की? तो 1940 में की थी, ठीक है, 1940 में की गई थी। अब दोस्तों ये फैक्ट कुछ ऐसे है ना, इसमें कहीं कहीं आप उन्नीस सौ उनतालीस में पाएंगे, क्योंकि आपको बताइए कि मुस्लिम लीग ने अपना मुक्ति दिवस उन्नीस सौ उनतालीस में मनाया था, लेकिन 1940 में ही एट लास्ट उसके बाद में मोहम्मद अली जिन्ना ने द्विराष्ट्र सिद्धांत के तहत ही पाकिस्तान एक नए देश की मांग की थी मुसलमानों हेतु, ठीक है। और ये इसके बारे में थोड़ा सा आपको ये चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। तो द्विराष्ट्र सिद्धांत या टू नेशन थ्योरी के आधार पर ही भारत का विभाजन किया गया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखिए, आठवां क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि नेपोलियन बोनापार्ट की हार के पश्चात निम्नलिखित में से कौन सी संधि की गई थी? तो नेपोलियन बोनापार्ट की हार के पश्चात दोस्तों वियना की संधि की गई थी, ठीक है। किसकी संधि की गई थी? वियना की संधि की गई थी। और जो हमारा नेपोलियन बोनापार्ट था, ये दोस्तों वर्ल्ड हिस्ट्री का क्वेश्चन है, नेपोलियन बोनापार्ट कौन से युद्ध में पराजित हुआ था? तो वाटरलू का युद्ध हुआ था, वाटरलू, वाटरलू के युद्ध में पराजित हुआ था, ठीक है। अब वियना की संधि हुई थी, तो वियना की संधि की अध्यक्षता किसने करी थी? ये करी थी दोस्तों किसने? मेटरनिख ने। ये आपको याद रखना है, किसने? मेटरनिख ने वियना की संधि की अध्यक्षता करी थी, क्योंकि इसने नेपोलियन बोनापार्ट के हार में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। अब बात आती है कि वियना की संधि कब हुई थी, ये अच्छा प्रश्न है। तो 1815 में दोस्तों किसकी हुई थी? वियना की संधि हुई थी, ठीक है। और मेनली ब्रिटेन, रूस और ऑस्ट्रिया और प्रसिया, इन देशों के मध्य में क्या ये वियना की संधि हुई थी, ठीक है। और नेपोलियन की वाटरलू के पराजय के पश्चात ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 1815 में वियना की संधि का आयोजन किया गया था। इसके तहत दोस्तों यूरोप की एक नई रूपरेखा तय करने हेतु मतलब ये वियना की संधि की गई थी। ये सारे फैक्ट्स आपको यहाँ से <clears throat> याद करने हैं जो कि एग्जाम में भी पूछा है। तो ब्रिटेन, रूस, प्रसिया और ऑस्ट्रिया ने यूरोप की नई रूपरेखा तय करने हेतु वियना की संधि करी थी। कब? 1815 में नेपोलियन बोनापार्ट की वाटरलू के पराजय के पश्चात ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 1815 में <clears throat> संधि हुई थी, जिसे वियना कांग्रेस के नाम से भी कभी-कभी जाना जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है कि वियना कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो 1815 में वियना कांग्रेस की स्थापना हुई थी। आगे बात करते हैं, यहीं पे एक ऑप्शन और है दोस्तों, क्या पेरिस की संधि कब हुई थी? 1783 में पेरिस की संधि हुई थी। और इसी पेरिस, पेरिस की संधि के पश्चात ही दोस्तों हमारा अमेरिकी युद्ध की समाप्ति हुई थी। और किस किस के मध्य पेरिस की संधि हुई थी? ग्रेट ब्रिटेन के राजा थे जॉर्ज तृतीय और संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य में पेरिस की संधि हुई थी। और ये क्वेश्चन भी आपसे आने वाले एग्जाम में <clears throat> पूछा जा सकता है। यहीं से एक प्रश्न और है कि वर्साई की संधि कब हुई थी? तो वर्साई की संधि दोस्तों आपको याद रखना है 28 जून 1919, मतलब 1919 में, जून 1919 में हमारी वर्साई की संधि हुई थी, ठीक है। और इसी वर्साई की संधि को दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों में से भी जाना जाता है। तो प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि कौन सी संधि को द्वितीय विश्व युद्ध के प्रमुख कारण के रूप में जाना जाता है? तो वर्साई की संधि को द्वितीय विश्व युद्ध के प्रमुख कारण के रूप में जाना जाता है। 1919 में यह संधि हुई थी, जिसके तहत दोस्तों ब्रिटेन, रूस, अमेरिका, इन लोगों ने क्या जर्मनी से बिना किसी स्वीकृति के संधि स्वीकार कर ली थी। इसके बाद ही दूसरा हमारा विश्व युद्ध हुआ था, ठीक है। तो काफी बड़ा इतिहास है वैसे इसका, लेकिन अभी थोड़ा सा हम शॉर्ट में ही चल रहे हैं तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। आगे बात करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों, नवा क्वेश्चन, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है कि किस मंत्रालय के अधीन राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन कार्य करता है। इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन दोस्तों। तो राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन जिसे हम कहते हैं दोस्तों नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, और अभी तो दोस्तों ये ऑर्गेनाइजेशन से हटके इसका नाम हो गया ऑफिस, ठीक है। अब इसका नाम नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस हो गया है। और यह किसके अंतर्गत कार्य करता है, तो ये दोस्तों हमारा सांख्यिकी योजना और कार्य कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के तहत ये कार्य करता है। अब थोड़ा सा दोस्तों हम एनएसओ के बारे में जानते हैं, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना की गई थी दोस्तों कब, 1950 में। और ये दोस्तों सांख्यिकी मंत्रालय के अधीन एक संगठन है, आपको याद रखना है। और पूरा मंत्रालय का नाम पूछेगा तो ministry of statistics planning and programmable implementation मंत्रालय के अधीन ये कार्य करता है। और मेनली दोस्तों इसके चार प्रभाग माने जाते हैं, एसडीआरडी, एफओडी, डीपीडी और सीपीडी, ठीक है। इनके बारे में आप पढ़ लीजिएगा कि एसडीआरडी क्या होता है, एफओडी क्या होता है, डीपीडी क्या होता है और सीआरडी क्या होता है। और इसी के तहत क्या-क्या इस राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन या राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय के द्वारा किया जाता है, ये सारे फैक्ट्स आपको वहां से पता लग जाएंगे कि ये भारत के लगभग लगभग हर क्षेत्र में अपनी रिपोर्ट जारी करता है और काफी महत्वपूर्ण भी है। आगे बात करते हैं और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन दोस्तों, दसवां क्वेश्चन, काफी बेसिक क्वेश्चन भी है, आप लोगों को पढ़ा भी होगा आप लोगों ने पहले, कि किसे पुरानी जलोढ़ मृदा के रूप में जाना जाता है, खादर, लेटराइट, चोस या फिर बांगर। तो बांगर को दोस्तों हमारी पुरानी जलोढ़ मृदा के रूप में भी जाना जाता है। अब जलोढ़ मृदा देश के संपूर्ण भाग के करीबन करीब 43.4 परसेंट या 43% के आसपास में हमारी जलोढ़ मृदा पाई जाती है, ठीक है। और <clears throat> नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ों के जमा होने से हमारा एक क्षेत्र बनता है, उसी के तहत हमारी फिर ये जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है, ठीक है। अब दोस्तों जो ये जलोढ़ मृदा होती है, जलोढ़ मृदा मेनली दो प्रकार की होती है, जिसमें हम बांगर और खादर पढ़ते हैं, ठीक है। अब अगर हम कहें कि मैदानी क्षेत्र की मृदा को भी दो भागों में बांटा जाता है मेनली, एक तो होती है बांगर, एक होती है खादर। अब बांगर जो मृदा होती है इसे पुरानी जलोढ़ मृदा के नाम से जाना जाता है। इसे पुरानी जलोढ़ मृदा के नाम से दोस्तों क्यों जाना जाता है, अगला प्रश्न ये बनता है, क्योंकि ये ऐसे क्षेत्र के मतलब किनारे पे होती है जहाँ पे हमारी क्या होती है, वर्षा नहीं होती या बाढ़ नहीं आती, इस प्रकार के क्षेत्रों में हमारी क्या होती है, बांगर मृदा पाई जाती है। नॉर्मली अगर हम कहें तो आप ये कह सकते हैं दोस्तों कि गंगा के मैदानी क्षेत्र को मेनली दो भागों में बांटा जाता है, एक होता है खादर मिट्टी क्षेत्र और दूसरा होता है क्या, बांगर मिट्टी क्षेत्र। जिसमें से जो हमारा खादर मिट्टी क्षेत्र होता है वह नई मिट्टी से बना क्षेत्र होता है, कृषि के लिए उपजाऊ होता है और इसमें हल्के रंग की मिट्टी पाई जाती है और ये बाढ़ग्रस्त क्षेत्र होता है। वहीं जो हमारा बांगर मिट्टी क्षेत्र होता है यह पुरानी मिट्टी से बना क्षेत्र होता है और कृषि हेतु कम उपजाऊ होता है और मैदान का जो सर्वाधिक भाग होता है वह बांगर मिट्टी के अंतर्गत आता है और इस बांगर मिट्टी क्षेत्र में कभी भी बाढ़ नहीं आती है, इसी कारण इसे पुरानी जलोढ़ मृदा के रूप में जाना जाता है। तो पुरानी जलोढ़ मृदा के रूप में किसे जाना जाता है? बांगर मिट्टी को। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बाढ़ नहीं आती है, तो नई जो पुरानी मिट्टी यहाँ पे पाई जाती है, इस कारण कृषि है तो ये उपजाऊ होता है। जबकि अगर यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है कि किसे नई जलोढ़ मृदा के रूप में जाना जाता है या नई मिट्टी से संबंधित जलोढ़ मृदा के रूप में जाना जाता है, तो वहां पे आंसर हो जाता है क्या? खादर। और खादर क्षेत्र अधिक उपजाऊ होता है बांगर की तुलना में, ये भी आप लोगों को जरूर याद रखना है। अब जलोढ़ मृदा या बांगर या खादर की विशेषता क्या होती है? मेनली ये दोस्तों उर्वर मृदा पाई जाती है, चूना और पोटास की यहाँ पे अधिकता पाई जाती है और गेहूं, चावल, गन्ना, जूट, कपास आदि के लिए उपयुक्त मानी जाती है। मेनली ये जलोढ़ मृदा कहाँ कहाँ पाई जाती है दोस्तों? तो अधिकतर हमारा जो उत्तरी मैदानों का बेसिन है, ठीक है, गंगा का किनारा है, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान का पूर्वी भाग है और उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल और असम घाटी, यहाँ पे हमारी जलोढ़ मृदा पाई जाती है। याद रखना है दोस्तों आपको बांगर और खादर दोनों याद रखने हैं। बांगर क्या है? पुरानी जलोढ़ मिट्टी, पुरानी मृदा जो उपजाऊ नहीं है वो बांगर होता है। और खादर क्या होता है? नई मिट्टी से बना क्षेत्र होता है खादर। नई मिट्टी जो हमारा नदी द्वारा जो जलोढ़ लाए जाते हैं उसके बाद में उसके जमा करने से मैदान के किनारे पे जो बनाया जाता है उसे हम कहते हैं क्या? खादर मृदा, ठीक है। अभी तराई भाबर क्षेत्र के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि नदियों के द्वारा जो भी हमारे कंकड़ पत्थर वाला एरिया लाया जाता है, तो कंकड़ पत्थर वो जहाँ बिछाती है उसे हम क्या कहते हैं फिर दोस्तों? भाबर कहते हैं। और उसके बाद में जो उस महीन मिट्टी वाला, मतलब अपने साथ में महीन मिट्टी, चिकनी मिट्टी जो आगे बिछाती है उसे हम तराई क्षेत्र कहते हैं, तराई मिट्टी के नाम से जानते हैं। और वो अधिक उपजाऊ होती है भाबर की तुलना में। तराई में पाताल, मतलब वहाँ पे पाताल तोड़ कुएँ पाए जाते हैं। ये सारी चीज़ें आप लोगों ने पढ़ी होंगे, ठीक है। तो हमारे दोस्तों आज के दस क्वेश्चन हो गए हैं और आप लोग जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको दस क्वेश्चन कैसे लगे और इसके साथ में जो आपको एक्सप्लेनेशन दिया गया वो कैसा लगा। मैंने अपनी तरफ से आपको दोस्तों अच्छा समझाने की कोशिश की है कि आपको ये चीज़ें लंबे समय तक याद रहें। बाकी आपके ऊपर है कि आप जितने अच्छे नोट्स बनाएंगे उतना ही अच्छा आपका चलेगा। और ये सीरीज दोस्तों आगे कंटिन्यू चलेगी या नहीं चलेगी ये भी आप लोगों के ऊपर ही डिपेंड है। तो इसलिए सीरीज को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए। So thank you friends, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।